नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Innoventry Software में Ledger Book या किसी भी पार्टी के खाते को कैसे देखें। Ledger Book या खाता बही एक ऐसा खाता है जिसमें किसी भी पार्टी या दूसरे लेजर के ट्रांजैक्शंस को डेबिट और क्रेडिट के रूप में पोस्ट किया जाता है। हम अलग-अलग तरीकों से Innoventry Software में Ledger Book या खाता बही खोल सकते हैं। हम क्विक एक्सेस पैनल में कस्टमर ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और फिर Ledger Book ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद Ledger Book टैब ओपन हो जाएगा। हम मेनू बार में रिपोर्ट्स मेनू पर भी क्लिक कर सकते हैं और फिर ड्रॉप डाउन मेनू से Ledger Book ऑप्शन चुनें और Ledger Book टैब ओपन हो जाएगा। हम बस अपने कीबोर्ड पर कंट्रोल प्लस एल प्रेस करके भी Ledger Book टैब ओपन कर सकते हैं। यहाँ हमारे पास date column, transaction type, voucher number, details, debit, credit और बैलेंस कॉलम है, जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं। यहाँ हमारे पास एक टेक्स्ट फील्ड है जो उस लेजर के लिए पूछ रहा है जिसके खाते हम देखना चाहते हैं। उदाहरण के लिए हम यहाँ एक कस्टमर सत्यम को सिलेक्ट करेंगे। फिर हम उस ड्यूरेशन को सिलेक्ट करेंगे जिसमें हम डिटेल्स चाहते हैं। इसके बाद हम शो बटन पर क्लिक करेंगे और फिर सिलेक्टेड ड्यूरेशन के लिए खाता बही की जानकारी डिस्प्ले हो जाती है। जैसा कि हम देख सकते हैं कि लेजर के साथ सभी प्रकार के ट्रांजैक्शंस यहाँ दिख रहे हैं। साथ ही विंडो के निचले भाग में हम सिलेक्टेड ड्यूरेशन के लिए टोटल डेबिट, कुल टोटल क्रेडिट और क्लोजिंग बैलेंस जैसी जानकारी देख सकते हैं। इसी तरह हम अन्य लेजर्स से संबंधित लेन देन भी देख सकते हैं, जैसे कि पेमेंट मोड जैसे जी पे, पेटीएम या अन्य बैंक खाते जैसे हम यहाँ देख सकते हैं। डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम फिर से लेजर मी सत्यम सिलेक्ट करेंगे। ट्रांजैक्शन को सिलेक्ट करने के बाद हमें टूल बार में अलग-अलग ऑप्शंस मिलते हैं। हम यहाँ एडिट बटन का यूज करके ट्रांजैक्शन एडिट कर सकते हैं। इसके बाद ट्रांजैक्शन को एडिट कर सकते हैं और अंत में ओके बटन पर क्लिक करने के बाद ट्रांजैक्शन एडिट हो जाएगा। हम डिलीट बटन पर क्लिक कर सकते हैं और कंफर्मेशन के बाद ट्रांजैक्शन को डिलीट किया जा सकता है।
बही खाते को प्रिंट करने के लिए हमें यहाँ प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और Ledger Book का प्रिंट प्रीव्यू जनरेट हो जाएगा। हम फिर प्रिंट और सेव एस पीडीएफ बटन का यूज़ करके इसे पीडीएफ के रूप में सेव या प्रिंट कर सकते हैं। हमारे पास यहाँ तीन अन्य ऑप्शंस भी हैं। हम खाता बही को एसएमएस या व्हाट्सएप से सेंड कर सकते हैं, पीडीएफ के रूप में सेव कर सकते हैं या एक्सेल फ़ाइल के रूप में सेव कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन वाउचर को प्रिंट करने के लिए हम ट्रांजैक्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और फिर प्रिंट वाउचर ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और फिर वाउचर प्रिंट कर सकते हैं। यदि हम डुप्लीकेट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ डुप्लीकेट सेल या परचेस डायलॉग बॉक्स लॉन्च होगा। सिलेक्टेड ट्रांजैक्शन के बेसिस पर हमारे पास अलग अलग ऑप्शंस भी हैं, जैसे कि डुप्लीकेट सेल या परचेस बनाने के लिए या कोटेशन क्रिएट करने के लिए सिलेक्टेड ट्रांजैक्शन के बेसिस पर। कृपया ध्यान दें कि डुप्लीकेट ऑप्शन केवल सेल और परचेस ट्रांजैक्शन के लिए उपलब्ध होंगे। सेल ट्रांजैक्शन के लिए हमें एक अतिरिक्त सुविधा भी मिलती है। एक सेल ट्रांजैक्शन को सिलेक्ट करने के बाद हमें शो पेमेंट डिटेल बटन भी मिलता है, जिसे हम यहाँ देख सकते हैं। इस बटन पर क्लिक करने के बाद सिलेक्टेड सेल ट्रांजैक्शन के पेमेंट डिटेल्स को डिस्प्ले किया जाता है और यदि पहले कोई रिसीप्ट जनरेट हुई है तो वो यहाँ डिस्प्ले होती है। इसके अलावा हम सेल के पेंडिंग अमाउंट को यहाँ देख सकते हैं और फिर रिसीव नाउ बटन पर क्लिक करके रिसीप्ट जनरेट करके पेंडिंग अमाउंट रिसीव कर सकते हैं। हम रिसीप्ट के डिटेल्स को एडिट कर सकते हैं और फिर ओके बटन पर क्लिक करें और रिसीप्ट जनरेट हो जाएगी। अब हम शो बटन पर क्लिक करने के बाद Ledger Book में उस रिसीप्ट को देख सकते हैं। हम यह भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि ट्रांजैक्शंस के लिए खाता बही में क्या जानकारी आनी चाहिए। हम सेटिंग्स ओपन करेंगे और Ledger Book को कॉन्फ़िगर करने के लिए Ledger Book सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। उदाहरण के लिए, यदि आप खाता बही में आइटम डिटेल्स नहीं दिखाना चाहते हैं तो शो आइटम डिटेल्स ऑप्शन को अनचेक करें। सेटिंग्स सेव करें। अब Ledger Book ओपन करें और शो बटन पर क्लिक करें। अब ट्रांजैक्शंस में आइटम डिटेल्स नहीं शो हो रहे हैं। तो हमने देखा कि हम कैसे Ledger Book ओपन कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं और Ledger Book में डिस्प्ले होने वाली जानकारी को भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। धन्यवाद।